हर चात्र के जीवन में बारवी कक्षा का बोर्ड रिजल्ट एक निर्णायक मोड होता है। सबसे जादा उन चात्रों को होती है। दाखिला उस पर ही निर्भर करेगा। खास बात ये है कि केवल दिल्ली उनिवर्सिटी ही नहीं बलकि 45 उनिवर्सिटी में एड्मिशन का एक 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 जान्क नहीं देगी। ये केवल उन्हें मार्क्स देने वाला है। इस मार्क्स के आधार पर ही प्रक्रिया में शामल उनिवर्सिटी अपनी कट ओफ लिस्ट तयार करेंगी। एक्जाम में गलत जवाब देने वालों की नेगिटिव मार्किंग होगी। कट ओफ तैक करने में बारवी बोर्ट की परीक्षा में मिले अंकों का कोई भी वेटेज नहीं होगा। अब सवाल ये खड़ा होता है कि आखर कितनी भाषाओं में ये परीक्षा दी जा सकती है। CUET एक्जाम तेरा अलग-अलग भाषाओं में आयूजत होगा। ताकि देश भर के सभी चात्र अपनी पसंद की भाषा चुन सकें। इनमें इंग्लिश, हिंदी, असमी, बंगाली, मराथी, पंजाबी, गुजराती, मल्यालम, कनड, उडिया, उर्दू, तमिल और तेलगुष शामिल है। रेजिस्ट्रेशन के लिए ओफीशल वेबसाइट खुल चुकी है। और परीक्षा जुलाई महीने के पहले सब्ताह में होने वाली है। अब आपको आगे बताते हैं कि रेजिस्ट्रेशन किस तरीके से की जा सकती है। और उसके लिए कौन सी डॉकुमेंट्स जरूरी है। रेजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले ओफीशल वेबसाइट cuet.samarath.ac.in पर जाएं। वेबसाइट पर जाते हैं रेजिस्ट्रेशन लिंक सामने होगा। उस पर क्लिक करें। फिर अपनों मातापिता का नाम, मुबाइल नंबर, इमेल सहीत सारी डीटेल्स ठीक तरीके से भर कर सम्मिट कर दें। अब पेच पर वापस जाएं और लॉग इन करें। लॉग इन करने के बाद अप्लिकेशन फॉर्म सामने आएगा। उसे आप फिल कर दें। फिर अपनी फोटो और साइन अप्लोड करें। लास्ट में अप्लिकेशन फीस भी भर दें। इसके बाद प्रोसेस कंप्लीट हो जो आएगी और आप अप्लिकेशन का प्रिंट ले सकते हैं। अगर दस्तावीजों की बात करें तो आपको दसवी और बारवी की मार्क शीट, अपनी फोटो, सिंग्निचर की स्कैन की गई कॉपी, फोटो के साथ आईडी प्रूफ जैसे की आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस आदी या इसके लावा जाती प्रमान पत्र, नॉन अगर इस वीडियो को फेस्बूक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें लाइफ सिटीज के साथ, आप ट्विटर पर भी जुड़ सकते हैं, धन्यवाद झाल